नागपूर पहुँची टीम इंडिया नागपूर में हुआ शांदार स्वागत सीरीज बराबर करना चाहेगा भारत 21 सितंबर बुधुवार के दिन टीम इंडिया दूसरे टी-20 अंतराश्ट्रे के लिए नागपूर पहुँच चुकी है आपको बता दे कि टीम इंडिया का नागपूर के होटल में भवे स्वागत हुआ जहांपर खिलारियों को फूल माला से उनका स्वागत किया गया आपको बता दे कि BCCI ने इस बात की जानकारे अपने आधिकारे क्ट्टर हैंडल पर एक वीडियो साजह करते दी है इस वीडियो में साफ देखा जा सकता है जब नागपूर पहुँचती है और बस में चड़ती है उस दोरान सभी भारते फैंस इंडिया इंडिया चिला कर टीम का सम्मान बढ़ाते हैं इतना ही नहीं विराट कोहली को देखने के बाद फैंस भी पूरी तरह से उनके लिए पागल नजर आए आपको बता दे कि जब टीम इंडिया होटल में गई तब वहाँ पर उन्हें माला पहना कर तिलक लगा कर उनका स्वागत किया गया इतना ही नहीं बलकी रिशप्पंत और सुर्यकुमार यादव फैंस को आटोगराफ देते भी नजर आए पहले मुकाबले की बात करे तो टीम इंडिया नहीं पहले टी टीट्वंटी अंदुराश्ट्री मुकाबले में 208 र मनाए थे जिसके बावजू टीम को हार का सामना करना पड़ा लेकिन अब टीम इंडिया चाहेगी कि मोहाली में मिली हार को अब नागपुर में जीत के साथ बदला जाए और सीरीज को एक-एक से बराबर कर दिया जाए इस खबर में फिल्हाल इतना ही बाकी की तमाम खबरों के लिए आप बने रहीए वन इंडिया के साथ